Welcome to our channel Being Doctor. तो देखिए गाइज, हम लोग देख रहे थे पदार्थ विज्ञान, और पदार्थ विज्ञान में हम लोगों ने, अ, जो द्रव्य है वो देखने वाले हैं। इससे पहले हम लोगों ने पदार्थ, सात टाइप के पदार्थ कंप्लीट कर चुके हैं, जो है गुण, कर्म, सामान्य, विशेष, समवाय और अभाव। ठीक है, तो चलिए अब देखने वाले हैं हम लोग जो है वो दिक निरूपण यानी दिशा निरूपण। इससे पहले हम लोग जो DRAVYA SANGRAH, DRAVYA SANGRAH कितने टाइप्स के होते हैं वो देख लेते हैं। खादिन्यात्म मन कालो दिशज DRAVYA SANGRAH, इसका क्या मतलब है? खादिन्या मतलब आपका जो है पंच महाभूताज है, पांच महाभूताज हो गए। इसके बाद बोला है खादिन्यात्मा आत्मा। देखिए गाइस, यहाँ पे क्या बोला है, खादिन्यात्मा आत्मा। आत्मा मतलब जो आपका सोल हो गया, मन मतलब आपका माइंड हो गया, और कालो मतलब यहाँ पे आपका जो काल हो गया, टाइम हो गया। दिशा यानी दिशा हो गया, Direction हो गया। इन सबको मिला के कितना बना, नौ। तो ये सारी नौ चीजें जो है वो DRAVYA SANGRAH में इंक्लूडेड है। चलिए गाइस जल्दी से देख लेते हैं दिशा का डिस्क्रिप्शन। ठीक है, तो दिशा है क्या? दिशा इस, इस वाले वीडियो में हम लोग दिशा, आत्मा और, अ, मन देखने वाले, तो इस वीडियो को स्किप ना कीजिए और लास्ट तक देखिए। ठीक है गाइस, चलिए स्टार्ट करते हैं दिशा। अब दिशा मैंने जैसे बोला, दिशा अगर मैं बोलूँ तो नौ, नाइन्थ कारण द्रव्य, ठीक है, नौवां कारण द्रव्य जिसको दिशा बोला गया है। इसमें सबसे पहला जो श्लोक आपको लर्न रखना वो है पश्चादि व्यवहार हेतुरधिक। ठीक है, पश्चादि प्राच्यादि व्यवहार हेतुरधिक, ये जो है आपको पहला श्लोक लर्न रखना है। ठीक है, और इसका मतलब क्या होता है दिशा का, देखिए आप, डिस्टेंट और नियर, दूर और पास का बताने वाला क्या है, दिशा है। ठीक है, हमें पूर्व पश्चिम इन सब का पता कैसे चलता है? इन सब का पता हमें दिशा से चलता है, दिशा निरूपण से चलता है। अब देखिए मैंने बोला दस टाइप की दिशा है। ठीक है, अब दस टाइप की दिशा कौन से? उत्तर, उत्तर यानी नॉर्थ हो गया आपका, क्या हो गया, नॉर्थ हो गया। देखिए आप, मैं लिखता हूँ उत्तर यानी नॉर्थ। ठीक है, दक्षिण, दक्षिण यानी साउथ हो गया आपका, जिनको पता नहीं है वो याद कर सकते हैं इसको, दक्षिण यानी साउथ हो गया, पूर्व यानी ईस्ट हो गया, और जो पश्चिम है आपका वो हो गया वेस्ट। ठीक है, अब अगर मैं बोलूं तो उत्तर और पूर्व के बीच में आने वाला ईशान्य है, ठीक है, तो उसको मैंने क्या बोला, नॉर्थ ईस्ट। ठीक है, और, अ, दक्षिण और पूर्व के बीच में आने वाला क्या है, आग्नेय है, तो मैंने क्या बोला, साउथ ईस्ट। ठीक है, और अगर मैं बोलूं साउथ और वेस्ट के बीच में आने वाला नैऋत्य है, तो उसको मैंने बोला, क्या बोला, क्या बोल दूंगा, साउथ वेस्ट। ठीक है, और अगर मैं तो इसको बोल दिया मैंने साउथ वेस्ट। और वैसे अगर मैं देखूं तो आप देखिए यहाँ पे नॉर्थ और वेस्ट के बीच में अगर मैं बोलूं तो वायव्य, क्या है, वायव्य। ठीक है, वायव्य, इसको मैंने क्या बोल दिया, नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। ये कितने हो गए पूरे, देखिए वन टू थ्री फोर और ये बाकी चार, ठीक है, कितने हो गए, आठ हो गए। अब और दो कौन से होंगे, ऊर्ध्व और अधो। क्या बोला मैंने, ऊर्ध्व, ऊर्ध्व यानी अपवर्ड्स, अपवर्ड्स जो है उसको ऊर्ध्व बोल दिया और अधो मैंने डाउनवर्ड्स को बोल दिया, डाउनवर्ड Direction को क्या बोल दिया मैंने, अधो बोल दिया, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये हो गया दस आपकी जो है दिशा बोली गई है। अब मैं अगर दिशा के गुनास की बात करूं, मैं बात कर रहा हूं दिशा के गुनास की। सबसे पहला गुण है सांख्य, ठीक है, परिमाण, पृथकत्व, संयोग, विभंग। जिसको ये सब समझ नहीं आया ना, वो जाके पहले हमारा परादि गुनास देखिए गाइस, परादि गुनास जो आपको सबसे पहले वीडियोस में मिल जाएगा पदार्थ के, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में सारी मिल जाएंगी गाइस, वहां से आप परादि गुनास में गुण, गुनास जो इकतालीस गुनास जो आयुर्वेदा में बताए हैं वो परादि गुनास में ये सब जो है गुनास आते हैं, ठीक है। तो वहां से आपको ये सब समझने में आसानी होगी, ठीक है गाइस। अब मैं बताता हूँ सिग्निफिकेंस क्या है दिशा का। तो देखिए गाइस यहाँ पे अगर मैं बोलूँ सिग्निफिकेंस ऑफ दिशा, तो सिग्निफिकेंस क्या है, देखिए सबसे पहला सिग्निफिकेंस, बहुत सारी सिग्निफिकेंस है पर हम लोग कुछ ही कंसिडर करने वाले हैं। देखिए गाइस, फिजिशियन, फिजिशियन ने अगर उसको साउंड नॉलेज नहीं कि कौन सा ऑर्गन कौन से प्लेस में लोकेटेड है, अगर उसे नॉलेज नहीं है तो वो रोग निदान नहीं कर पाएगा, ठीक है, रोग का ठीक से निदान नहीं कर पाएगा, रोग को ठीक से ठीक नहीं कर पाएगा। रोग निदान आपको सेकंड ईयर में चैप्टर है, जो सॉरी सेकंड ईयर में आपको सब्जेक्ट है रोग निदान का। अब अगर मैं बोलूं दूसरा है पंचकर्मा। पंचकर्मा आपको जैसे मैं बोलता हूं ऊर्ध्व, ऊर्ध्व मतलब क्लेविकल के ऊपर, क्लेविकल के ऊपर जितने भी रोग हैं उनको पता करने में आपको ऊर्ध्व और अधो, अधो यानी लोअर, लोअर एब्डोमेन जो आपके डिजीज होते हैं वो आपको ठीक करने में पंचकर्मा में हेल्प होती है, ठीक है। तीसरा है परफॉर्मिंग सर्जरीज। सर्जरी जब आप परफॉर्म कर रहे हैं तो आपको इंसिजन लेते हुए, ठीक है गाइस, इंसिजन लेते हुए आपको जो है वो लगता है दिशा, ठीक है, Direction, कौन से Direction में कहाँ पे कितना इंसिजन लेना है, इसमें भी दिशा का बहुत ज्यादा महत्व है। अगर मैं बोलूँ सोनोग्राफी, रेडियोग्राफी, जिनमें ये सारा जो करने में आपको सीटी स्कैन, एमआरआई करने में, इन सब में भी आपको क्या लगेगा, दिशा लगेगा, ठीक है गाइस। तो दिशा के बगैर ये सब भी नहीं हो सकता। आपको जब पता ही नहीं चलेगा कि कौन से पोजीशन में आपको जो है एक्सरे लेना है, कौन से पोजीशन में या फिर कौ-, कौन से Direction में एक्सरे लेना है, वो आपको नहीं पता चलेगा, ठीक है, अगर आपको दिशा का साउंड नॉलेज नहीं है। अगर मैं, अ, पांचवा बोलूँ तो पांचवा अगर मेडिसिन और ड्रग्स लेते हुए, ठीक है, आप अगर जब मेडिसिन और मेडिसिन और ड्रग्स कंज्यूम कर रहे हैं पेशेंट, तब उनको किस Direction में जो है वो फेस करना चाहिए, ईस्ट और नॉर्थ, ये सारा जो है वो आयुर्वेदा में लिखा गया है, ठीक है गाइस, मैं कुछ अपने आप से नहीं बता रहा। तो इस वीडियो में हमने क्या देखा, पूरा दिशा देखा। अब अगर मैं बोलूँ आपको आत्मा, तो देखिए गाइस, आत्मा का वीडियो हमने पहले ही हमारे चैनल पे डाल दिया है और जिस किसी को भी आत्मा से कोई रिलेटेड डाउट्स है वहाँ पे आप अपने कमेंट्स लिखिए, हम आप, हम आपके सारे डाउट्स क्लियर करेंगे। वैसे हमने मन का भी वहाँ पे वीडियो फिजियोलॉजी क्रिया शारीर नाम की प्लेलिस्ट है, वहाँ पे आपको मन और आत्मा मिल जाएगा गाइस, ठीक है। तो वहाँ हमने डाला हुआ है। तो देखिए गाइस, इस सब में जो है आपको कॉमन क्या है कि आपको बस पढ़ते रहना है, ठीक है गाइस। और अगर आप पढ़ना छोड़ देंगे तो आप ये सब चीज़ें जो है फेड होती रहेंगी, भूलते रहेंगे, ठीक है गाइस। और अगर भूलते रहेंगे तो आपका पढ़ने का कोई फायदा होगा नहीं, ठीक है। आयुर्वेद ऐसा, ऐसा ही सब, एक सब्जेक्ट है जिसको रेगुलर रिवीजन चाहिए, रेगुलर। अगर आप रेगुलरली रिवाइज नहीं कर रहे हैं तो आप धीरे धीरे चीज़ें आपसे फेड होती रहेंगे, आपके माइंड से फेड होती रहेंगे, आप भूलते रहेंगे। तो गाइस ऐसी चैनल, ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताइए ताकि सबको पता चले कि भाई आयुर्वेद का ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां हम ठीक से पढ़ सकते हैं, ठीक है गाइस, थैंक यू.